बच्चो आज वो जो हम श्रंखला सीक रहे हैं एक मज़ेदार स्रंखला सीक रहे हैं इसमें क्या करेंगे अगर इनका फेस अनिकेत का फेस गेट की तरफ है न इसका मतलब हमें पीछे जाना है 18 से पीछे जाना जैसे 17, 16, 15 ठीक है अब यह इनका फेर्ज अगर मेज की तरफ हो गया अनिकेट मेज की तरफ मुझ कल दो अगर इधर की तरफ हो गया तो इसका मतलब क्या करना है तुम्हें आगे जाना 18 के आगे जाना कितना हैगा 19, 20, 21, 22 अब यह देखना है कितने खाने कूदेंगे ठीक है कितने खाने कूदेंगे यह तुम्हें देखना है चलो अनिकेट शुरू करो कहां घड़े हो बताओ पहले 18 पर गड़े है चलो आगे तो कहां आगे यह साब बास लिख दो जल्दी अनिकेद अब तुम्हें जरूरी नहीं दो खाने छोड़ो अपनी मर्जी से कितने भी छोड़ो ठीक है वो राधी का देखेंगी चलो अब कहां घड़े हो यह बताओ पहले अठारा पर घड़े हो तुम ठीक है चलो क्या आएगा साब बास क्या आएगा 21 चलो अब अब कहां घड़े हो 15 पर खड़े हो चलो तुम दो खानों पर क्यों रुक रहे हो अपनी मर्जी से एक खाने पर रुख जाओ कभी दो पर रुख जाओ कभी तीन पर रुख जाओ तुम्हारी मर्जी है ठीक है चलो चलो दुबारा अब तुम्हें किस पखड़े हो चलो देखो रादिका देखो इन्हें जल्दी साब बाज लिख दो अनिके तुम्हें इन्हें क्या करना है फसाना है ठीक है हाँ ये गलती करवाओ इनसे भई चलो बारे पखड़े अब देखो रादिका देखती रहो गलती करवाओंगे तुम्हें कहा आ गए साब बाज देखो अब आप बताओ अब ये तेहिस पखड़े अब देखती रहो चलो कहा आ गए साब बाज चलो बागे चलो चलो जल्दी अब कहाँ घड़े हो नो पर घड़े हैं अब देखो ये रुख गए रादिका कितने पर रुख गए क्या भरोगी है साब बाज तो अब देखो इधर अगर इपेस करके जाएंगी अगर हम इधर जाते हैं तो घटाते हैं और टेविल के तरफ जाते हैं तो जोडते हैं समझ गए चलो ताली बजाओ ताली बजादो